Welcome to C A Guruji classes dot com. आज इस वीडियो में सीख रहे हैं ITR-2 की फाइलिंग। बहुत सारे पर्सन्स ने मुझसे रिक्वेस्ट करी और आपकी रिक्वेस्ट पे अब ये वीडियो है और आपको ये वीडियो एंड तक देखनी है बिना स्किप करे। थोड़ी सी लंबी लगेगी आपको वीडियो, पर अगर ध्यान से देखेंगे पेशेंस के साथ तो आपके कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। ITR-2 वो पर्सन चूज करते हैं जिनकी इनकम होती है शेयर मार्केट से, शेयर्स को सेल करा, प्रॉपर्टी को सेल करा, Mutual funds को सेल करा। ज़्यादातर वो पर्सन ITR-2 को चूज़ करते हैं या फिर आप नॉन रेजिडेंट हैं। तो बहुत सारी चीज़ें साथ साथ डिस्कशन करते रहेंगे। मैं आपको एक स्टेटमेंट भी दिखा रही हूँ जिसमें कैपिटल गेन है, शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन, सारी चीज़ें साथ साथ आपको एग्जाम्पल्स के साथ सिखाऊंगी, पूरी क्लैरिटी आपको दूंगी बिना स्किप किए वीडियो को, इसलिए आपने एंड तक देखना है। और ITRs की वीडियोस पर सबसे ज़्यादा लोगों को क्वेश्चन यही होता है कि हम खुद ITR filing सीखना चाहते हैं, हम अपनी ही नहीं दूसरों के भी ITRs फाइल करना चाहते हैं, तो आप आ जाइए C A Guru ji classes dot com पर। यहाँ हमारे बहुत सारे कोर्सेज एक्टिव हैं। यहाँ कोर्सेज सेक्शन में जाएंगे तो आपको income tax ITR and TDS का कोर्स मिल जाएगा जिसमें पूरी प्रैक्टिकल कवरेज है। आपको उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे रही हूँ। ITR filing के लिए आपको आना है income tax dot G O V dot in. यहाँ इस वेब पेज पे अगर आप ऑलरेडी रजिस्टर हैं तो लॉगिन बटन को यूज़ करें, रजिस्टर नहीं किया है तो पहले रजिस्टर कर लें और फिर लॉगिन करें। लॉगिन करते ही यही सेम डैशबोर्ड आपके सामने आ रहा होगा। आप मेरे साथ साथ भी फाइल कर सकते हैं। यहाँ पे दो ऑप्शंस आ रही हैं, for assessment year 24-25 file now पे क्लिक करें या रिज्यूम फाइलिंग पे क्लिक करें। File your return for the year ended 31 March 2024। तो आपको फाइल नाउ पे क्लिक कर लेना है। फाइल नाउ पे क्लिक करते ही आपके सामने असेसमेंट ईयर 24-25 की आईटीआर भरने के ऑप्शन आ गई, यानी जो इनकम आपने 1 अप्रैल 2023 से 31 मार्च 2024 तक अर्न करी इसकी आपको आईटीआर भरनी है 31 जुलाई तक, अगर आपको ओल्ड रिजीम और न्यू रिजीम जो भी ऑप्ट करना है। और बिलेटेड आईटीआर आप भरोगे तो 31 दिसंबर की डेट रहेगी सिर्फ न्यू रिजीम के केस में। अब आपको सबसे पहले एक काम करना है, आप आ जाइए ई फाइल में, Income Tax return में एक ऑप्शन दिख रही है व्यू फॉर्म 26 AS। सबसे पहले आपने अपना फॉर्म 26 AS check करना है, कौन कौन सी इनकम वहाँ पे आ रही है, कोई TDS कटा है, TCS collect हुआ है, आपने खुद Tax भरा है, सभी डिटेल्स 26 AS में आ रही हो। जब ये कंप्लीट हो तभी ITR filing के लिए प्रोसीड करना। दूसरा आपको टैब यहीं पे दिख रहा है AIS का, इस पे क्लिक करके अपना AIS ज़रूर चेक करें। जो भी ट्रांजैक्शंस वहाँ पे रिपोर्ट हो रही है मेक श्योर ITR में आप उसको ज़रूर दिखाएं, और कोई आपके लिए गलत ट्रांजैक्शन AIS में आ गई है तो आप उसे रिपोर्ट भी कर सकते हैं। अब आपको यहाँ पे ऑनलाइन मोड सिलेक्ट कर लेना है और कंटिन्यू पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखेगी आपकी आईटीआर को भरने की। अगर आपने कोई ऑलरेडी काम कर रखा है तो ड्राफ्ट में सेव होके यहाँ पे आपको दिखता है, अदरवाइज आप स्टार्ट न्यू फाइलिंग पे क्लिक कर लें। यहाँ क्लिक करते आपसे पूछा जा रहा है किसके लिए आईटीआर भर रहे हो, इंडिविजुअल ऑलरेडी सिलेक्टेड है, इसे सिलेक्ट रहने दें, कंटिन्यू पे क्लिक कर दें। अब आपको आईटीआर का फॉर्म सिलेक्ट करना है ITR-2। यहाँ पे लिखा भी है ये ऐसे पर्सन्स के लिए है ITR-2 जिनका कोई बिजनेस एंड प्रोफेशन नहीं है, या फिर जो ITR-1 नहीं फाइल कर पाए, वेदर सैलरी इनकम थी पर वो थोड़ा बहुत शेयर मार्केट में शेयर्स की सेल परचेज करते थे, तो इस वजह से उन्हें ITR-2 भरनी पड़ी है, या Mutual funds सेल करे हैं या प्रॉपर्टी की ट्रांजैक्शन है, तो इस केस में ITR-2 भरी जा सकती है। यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान रखिए, हमारी शेयर मार्केट की भी ट्रांजैक्शंस दो तरह की होती हैं, इसका ध्यान रखना आपको जो मैं बता रही हूँ। एक होती है नॉर्मल शेयर्स की सेल या परचेज, और एक होती है एफ एन ओ और इंट्राडे। ITR-2 आप इस केस में भर पाओगे जब आपने शेयर्स की सिर्फ सेल करी है। एफ एन ओ और आई इंट्राडे है तो आपको फिर I T R 3 select करनी होगी। क्लियर आपको? परचेज ही करा है सिर्फ शेयर्स को, इस साल में सेल नहीं करा, तो फिर आपको ITR-1 भी, अगर आप सैलरी पर्सन हो फिर आपको ये नहीं है कि शेयर मार्केट की ट्रांजैक्शन दिखानी है, परचेज नहीं दिखानी होती, सेल दिखानी होती है। हमें क्या क्या रिपोर्ट करना होता है? अपना कैपिटल गेन या लॉस, चाहे वो शेयर मार्केट से है, प्रॉपर्टी से है या फिर म्यूचुअल फंड से है। ये आपको ऑप्शन आएगी ITR-2 में दिखाने। क्लियर हो गया आपको? आपको अब करना है प्रोसीड विद ITR-2। यहाँ पे क्लिक करते ही आपके सामने स्टेप्स आ रहे हैं, आप इसमें लेट्स गेट स्टार्टेड कर दें। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि why you are filing the ITR। तो ज़्यादातर पर्सन एग्जाम्पशन लिमिट से इनकम ज़्यादा होने की वजह से आईटीआर भरते हैं, या फिर कोई इनकम नहीं है पर कुछ और चीज़ें कर दी, जैसे एक साल का पूरा इलेक्ट्रिसिटी बिल 1 लाख से ज़्यादा है, 2 लाख से ज़्यादा का खर्चा फॉरेन ट्रैवल पे करा है, या फिर 50,000 से ज़्यादा का TDS डिडक्ट हुआ है सीनियर सिटीजन का, और 25,000 से ज़्यादा का TDS डिडक्ट हुआ है अदर पर्सन का, 50 लाख से ज़्यादा सेविंग अकाउंट में टोटल जमा करा दिए हैं, 1 करोड़ से ज़्यादा करंट अकाउंट में डिपॉजिट कराया है। इस तरह की कंडीशंस हैं तो आप ये सेकंड नंबर पॉइंट क्लिक कर लेना, अदरवाइज अदर भी सिलेक्ट कर सकते हो। तो सबसे पहली ऑप्शन में सिलेक्ट करके कंटिन्यू पे क्लिक कर दूँ। तो मैं आपको बहुत डिटेल में कराऊंगी, ठीक है, इसीलिए थोड़ा पेशेंस के साथ करना। अभी आईटीआर्स ना थोड़ा शेड्यूल दिखाती हैं आपको, 5 ऑप्शंस दिख रहे हैं, journal, income, deduction, tax and other. इनमें आपको फर्दर शेड्यूल दिखते हैं। जर्नल के अंदर आपका शेड्यूल है जिसमें जर्नल इन्फॉर्मेशन आएगी, और ये तो अब एप्लीकेबल ही नहीं है, ज़्यादातर पर्सन पे एप्लीकेबल नहीं होता, इसको छोड़ देना। तो अपनी शेड्यूल 1 बाय 1 अपने लिए चूज कर लेना। इनकम के शेड्यूल आप चूज कर सकते हो ताकि आपकी आईटीआर उसके अकॉर्डिंग ही आपको दिखे। सैलरी डालनी है तो शेड्यूल सैलरी सिलेक्ट करें, नहीं डालनी तो इसको अनचेक कर दें। शेड्यूल हाउस प्रॉपर्टी, अगर आपको हाउस प्रॉपर्टी की इनकम डालनी है तो इसे सिलेक्ट कर दें। शेड्यूल कैपिटल गेन्स, क्योंकि आप पर्टिकुलर आए ही इस आईटीआर पे इसलिए हो क्योंकि आप कैपिटल गेन्स दिखा रहे हो या लॉस दिखा रहे हो, तो इसको सिलेक्ट कर लेना। शेड्यूल 112 है लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन दिखाने के लिए ये शेड्यूल भरना पड़ेगा। एंड देन 115, और अगर VDA virtual digital asset, यानी आपने जो है बिटकॉइन वगैरह Crypto currency में अगर करी है ट्रांजैक्शन तो वो भी आप दिखा सकते हो। और अदर सोर्सेज का शेड्यूल, अगर आपकी क्लबिंग की इनकम है उसको सिलेक्ट कर लेना, ये अपने आप सिलेक्ट होगा क्योंकि लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन पे स्पेशल टैक्स रेट एप्लीकेबल है, तो ये, ये टिक ही रहेगा। अगर आपने एग्जाम्प्ट इनकम दिखानी है तो ये टिक कर लेना, ठीक है। ये दिखानी है पास थ्रू इनकम तो टिक कर लेना, अदरवाइज छोड़ देना। कोई फॉरेन सोर्स की इनकम एनआरआई के केस में दिखानी है तो इसे सिलेक्ट कर लेना। शेड्यूल टैक्स रिलीफ अगर ये दिखाना है तो इसे सिलेक्ट कर लेना। जो भी सिलेक्ट कर रहे हो आप बहुत ही केयरफुली सिलेक्ट करना, क्योंकि जितना यहाँ पे शेड्यूल अच्छे से सिलेक्ट कर लोगे ना, आगे आपकी आईटीआर उतनी ही आपको नीट एंड क्लीन दिखेगी। फिर डिडक्शन की ऐसे ही आप शेड्यूल सिलेक्ट कर सकते हो, अनेक्सर्स हैं ये, तो वो आगे आप ओल्ड रिजीम में जा रहे हो, न्यू रिजीम में जा रहे हो, उसके हिसाब से। देन टैक्स में कुछ ऑलरेडी चेक है उनको रहने देना। अगर आपने Tax खुद पे करा है तो ये शेड्यूल ज़रूर टिक कर लेना TDS and TCS का, ठीक है। Then others, others के अंदर schedule carry forward loss, brought forward, schedule CFL, schedule foreign asset, AMTC और शेड्यूल एसेट्स एंड लाइबिलिटी 50 लाख से ज़्यादा की इनकम के केस में इसे भरना होता है। तो जो भी शेड्यूल्स आपके लिए रिलेवेंट है उन पे आप क्लिक कर लेना। मैं क्लिक कर रही हूँ कंटिन्यू पे। यहाँ पे एक वार्निंग आ गई है, आप कंटिन्यू पे क्लिक कर दें। Now skip the question कर दें। यहाँ पे लिखा है कि आपका डेटा प्रीफिल है, पर प्रीफिल डेटा को आप एडिट भी कर सकते हैं, तो मेक श्योर केयरफुली चेक करके डालें। अब हमें सबसे पहले पार्ट ए जर्नल इन्फॉर्मेशन पे एक्शन लेना है। अब सबसे पहला सबसे पहला काम आपको करना है अपनी कैपिटल गेन की ना स्टेटमेंट निकाल लेनी है। जैसे मैंने इस केस में ना कैपिटल गेन स्टेटमेंट निकाली हुई है, ये पूरा ट्रेड वाइज एग्जिस्ट है पूरा डिटेल में, इसमें सारी डिटेल होती है डेट वाइज, क्योंकि आपको क्वार्टरली भी कुछ डेटा देना होता है तो ये आपके काम आता है। यहाँ पे मैंने ये आपने ना अपने उनसे निकालना है, जो आपका डीमेट अकाउंट है वहाँ से आप कैपिटल गेन स्टेटमेंट या फिर profit and loss account statement के नाम से आपको दिखेगा, उसमें ना सारा दिया होता है। जैसे यहाँ पे शॉर्ट टर्म ट्रेड किया हुआ है, इसकी buy value, sell value, realised profit and loss, even ये आ रहा है, इनके केस में प्रॉफिट है, शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन है, ठीक है। और ऊपर समरी भी आ रही होती है, ये देखिए प्रॉफिट वगैरह की लॉन्ग टर्म प्रॉफिट होता है, इनके केस में ज़ीरो है। और जो भी चार्जेस डिडक्ट हुए इन चार्जेस के आपको डिडक्शन मिल जाती है। तो अपने पास ये पूरी स्टेटमेंट रखना। कोई म्यूचुअल फंड इनके केस में तो है नहीं, अगर आपके केस में म्यूचुअल फंड है तो वो अलग से दिखेगा, एफ एन ओ अलग दिखेगा, ठीक है। तो एफ एन ओ के केस में तो आपको फिर I T R three file करनी पड़ेगी। तो इस तरह की स्टेटमेंट आपको चाहिएगी। तो मैं यही वाली फिगर्स आपको दिखाऊंगी एंटर करके। तो सबसे पहले एक्शन लेंगे हम जर्नल इन्फॉर्मेशन पे, ये मैंडेटरी है। इसमें आपको फर्दर टैब दिखेंगे, ऊपर तो आपकी पर्सनल डिटेल्स और कॉन्टैक्ट का टैब आ रहा होगा, आपको फाइलिंग स्टेटस पे क्लिक करना है। इसमें अब आपको बताना है आप आईटीआर कौन से सेक्शन में फाइल कर रहे हो। वन थर्टी नाइन वन हमारा ओरिजिनल आईटीआर का सेक्शन है। ये हमारा अगर आप 31 जुलाई के बाद रिटर्न भरते हो बिलेटेड रिटर्न का सेक्शन है। ये अगर आप रिवाइज रिटर्न भरना चाहते हो, कोई गलती होगी थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक आप रिटर्न को रिवाइज कर सकते हो। ये मॉडिफाइड रिटर्न का सेक्शन है और ये कॉन्डोनेशन ऑफ डिले का है। तो इस बार ध्यान रखना, हमारे पास दो रिजीम है, ओल्ड और न्यू। न्यू रिजीम की आईटीआर थर्टी फर्स्ट जुलाई तक ओरिजिनल, पर अगर इसे मिस कर दिया तो एक डेट और रहेगी इकतीस दिसंबर बिलेटेड आईटीआर। ओल्ड रिजीम के केस में एक ही आपके पास डेट है थर्टी फर्स्ट जुलाई, इस डेट तक ही ओल्ड रिजीम ऑप्ट कर पाओगे। इसके बाद सिर्फ न्यू रिजीम ही आपके लिए अवेलेबल रहेगा। और इवन शेयर मार्केट की ट्रांजैक्शन है, लॉस है, तो फिर तो आपको थर्टी फर्स्ट जुलाई की डेट को मिस भी नहीं करता है करना है, क्योंकि आप लॉस को कैरी फॉरवर्ड नहीं कर पाओगे। अगर कैरी फॉरवर्ड बनता होगा तो लॉस को कैरी फॉरवर्ड करने की ऑप्शन चली जाएगी अगर आप बिलेटेड आईटीआर पे जाओगे, ठीक है। तो आपने इस चीज़ का बड़ा ध्यान रखना। नीचे ये हाइड है सेक्शन, ये नोटिस के रिस्पॉन्स में भरने होते हैं। यहाँ पे डिफॉल्ट में ऑलरेडी न्यू रिजीम सिलेक्टेड है। क्या आपको ऑप्ट आउट करना है नए रिजीम से, तो आपने नो पे टिक रखना अगर आप नए रिजीम में जा रहे हो। ओल्ड में जा रहे हो तो येस करना। ITR-2 के केस में आपको बस यहीं से बताना है ओल्ड या new. Form ten I E A भरने की जरूरत नहीं है। आई टी आर फोर और आई टी आर थ्री के केस में form ten I E A भी भरना होता है, यानी बिजनेस एंड प्रोफेशन है तो वो form ten I E A भरना होता है। तो आप यहीं से सिलेक्ट कर लें आपका ओल्ड है या न्यू है। तो मैं मान लो ओल्ड कर रही हूँ या पहले न्यू कर देती हूँ, मैं ओल्ड ही कर देती हूँ ताकि आपको डिडक्शंस भी थोड़ा सा बता सकूँ।
और बस ये जो आपके पहले रिस्पॉन्स आया था कि क्यू आईटीआर भर रहे हो, इसको एडिट करना चाहो तो यहाँ से कर सकते हो। अब आपको अपना रेजिडेंशियल स्टेटस देना है, क्योंकि एनआरआई की भी रिटर्न है ये, तो resident, non resident, resident but not ordinary resident आप सिलेक्ट करेंगे। और फर्दर यहाँ पे क्यों है आप रेजिडेंट, तो यहाँ पे जो भी कंडीशंस हैं मैं पूरा आपको डिटेल में नहीं बता रही हूँ, उसके हिसाब से आपने अपना रेजिडेंशियल स्टेटस यहाँ पे बताना है। Do you want to claim the benefit under section 115 H, इसको नो कर दो। ये सिविल कोड वाला नो ही है। Whether you are an F P I, इसको हम नो कर देते हैं। डिटेल ऑफ रिप्रेजेंटेटिव असेसी, कोई रिप्रेजेंटेटिव डेथ वगैरह के केस में अगर भरता है तो येस करना, otherwise no. Detail of directorship, क्या आप किसी कंपनी में डायरेक्टर हैं तो फिर क्योंकि डायरेक्टर भी इसको भर सकते हैं रिटर्न को, अगर हैं तो येस करके अपनी सारी डिटेल डालेंगे, नहीं तो नो कर देंगे। अनलिस्टेड इक्विटी शेयर्स हैं अगर आपके पास, येस करोगे तो उसकी डिटेल देनी पड़ेगी, अदरवाइज नो कर देंगे। इनको सेव कर लेना है। सेव कर लिया। अब हम बैंक डिटेल पे एक्शन लेंगे। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि kindly ensure at least one bank account यहाँ पे शो हो रहे हो। अगर आपका बैंक यहाँ पे ऐड है तो देखना है कि वैलिडेट है या नहीं, और फिर ऐड अनदर करके आप और भी यहाँ पे बैंक डिटेल ऐड कर सकते हो। बस आपको कंफर्म कर देना है। कंफर्म पे क्लिक करते ही आपका पार्ट ए जनरल इन्फॉर्मेशन जैसे ही भर गया, आपके पास आगे के शेड्यूल भरने की ऑप्शन आ गई। शेड्यूल सैलरी, हाउस प्रॉपर्टी, जो भी मैंने शेड्यूल सिलेक्ट करे थे वही मुझे दिख रहे हैं, तो मेरी आईटीआर उस हिसाब से कस्टमाइज हो गई जैसे जैसे मेरी इनकम है। मान लो सैलरी इनकम आपकी ना होती तो अनचेक कर देते पीछे, तो सैलरी ना डालनी पड़ती। मैं थोड़ा सा आपको दिखा देती हूँ सैलरी भी। तो सैलरी में आपको यहाँ पे ग्रोस सैलरी ऐड अनदर करके डालनी है। यहाँ पे ITR-2 और 3 अगर आप भर रहे हो और सैलरी इनकम है तो थोड़ा डिटेल जाती है आपकी आईटीआर में, सैलरी के केस में। Name of employer, TAN of employer, address, town, state, ये सब आपको पता ही होगा, वो डाल देना। और फिर सैलरी एज पर सेक्शन 17, तो अगर आपको फॉर्म 16 मिला हुआ है तो उसमें सारा ब्रेकअप होगा, नहीं मिला है तो आप अपने सैलरी की टोटल करें, बैंक स्टेटमेंट से या कैश में मिलती है तो टोटल कर लें, और फिर उसका अमाउंट आपने सेक्शन 17(1 में यहाँ ब्रेकअप वाइज डालना है। बेसिक सैलरी, डीए, इसमें थोड़ा डिटेल जाता है तो वो आप डाल लेना। और ये सारा ब्रेकअप आपको अपने एम्प्लॉयर से लेना पड़ेगा। अगर आप सैलरी इनकम डाल रहे हो, ITR-2 ऑप्ट कर रहे हो या 3 ऑप्ट कर रहे हो, तो पूरी डिटेल सैलरी यहाँ पर आपको डालनी है, ठीक है। इसमें डिटेल जाती है आपकी salary. Nature of profit in lieu of salary, उनका भी ब्रेकअप देना होता है। सेक्शन 17(2 का भी ब्रेकअप देना होता है, एग्जाम अलाउंसेस का भी ब्रेकअप देना होता है। तो यहाँ पे सैलरी थोड़ी सी आपको डिटेल में डालनी पड़ती है। यहाँ पे फिर टोटल आ जाता है, अलाउंसेज एग्जाम डालने की ऑप्शन आती है, रिलीफ डालने की ऑप्शन आती है, डिडक्शंस अंडर सेक्शन 16 जैसे स्टैंडर्ड डिडक्शन अपने आप आ जाती है, तो वो चीज़ें आपकी यहाँ पर आएंगी। फिर income chargeable under the head salary आपको चेक कर लेना है। तो मैं बहुत ज़्यादा यहाँ सैलरी नहीं सिखा रही हूँ आपको, क्योंकि मेरा ज़्यादा फोकस है आपको कैपिटल गेन बताने पे। शेड्यूल हाउस प्रॉपर्टी, अगर आप हाउस प्रॉपर्टी ओन करते हैं तो आप उसकी डिटेल यहाँ पे डाल सकते हैं। यहाँ भी हाउस प्रॉपर्टी डिटेल में डालनी पड़ती है, पूरा डिटेल एड्रेस वगैरह डालना पड़ता है। फिर ऐड करके आगे आप उसकी इनकम रिपोर्ट कर सकते हो। सेल्फ ऑक्यूपाइड हाउस प्रॉपर्टी की, let out की, हाउसिंग लोन ले रखा है तो उसका इंटरेस्ट भी आप यहाँ पे दिखा सकते हैं। अब हम बात करते हैं इसकी शेड्यूल कैपिटल गेन की, क्योंकि यही आपको समझना है और इनकम तो आप डाले लेंगे। If the benefit of quarterly computation of interest under section 234C is sought, same may be claimed by making necessary modification in table number F. तो यहाँ पे एक वार्निंग आ रही है, इसको ओके कर दें। अब यहाँ पे आपके पास ऑप्शन आ गई है आपके टोटल एसेट्स को दिखाने की जो आपने सेल करी है। तो लैंड या बिल्डिंग को अगर आपने सेल करा है, प्रॉपर्टी की सेल के केस में आप इस शेड्यूल को टिक करके डिटेल एंटर करेंगे। इक्विटी शेयर्स या unit of equity oriented mutual fund, तो अगर आपने इक्विटी शेयर बेचे हैं या Mutual funds बेचे हैं या फिर unit of business trust on which S T T is paid, ये ध्यान रखना, ज़्यादातर जो आप डीमेट अकाउंट ऑनलाइन ऑपरेट करते हो उन पर एस टी टी पेड होता है, तो उसमें कवर होगा section triple one A, hundred fifteen A D. ये होता है हमारा शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन के लिए, ये होगा हमारा लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन के लिए। इसके केस में हमें इसका शेड्यूल भी भरना पड़ेगा, ठीक है। बॉन्ड्स या डिबेंचर्स बेचे हैं आपने अदर देन कैपिटल इंडेक्स, हर चीज़ यहाँ पे ना लिखी है, आप खुद पढ़ के भी देख सकते हो कि आपके लिए कौन सा रिलीवेंट है। From sale of asset other than all above, आपको लगे कि मेरा इनमें नहीं हो रहा कवर, तो आपके पास ये ऑप्शन होती है from sale of asset other than all above. डालने की जो तरीका है वो बिल्कुल सिमिलर रहेगा। तो यहाँ पे बहुत सारी बाइफर्केशन दी है, मैं आपको शेयर्स वाली दिखा रही हूँ। इस तरह के कंसेप्ट्स हमने अपने course income tax ITR and TDS में बहुत ही अच्छे से कवर करे हैं, आप उसका भरपूर बेनिफिट लें, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। जो भी सिलेक्ट करेंगे आप, जैसे हम ये सिलेक्ट कर लेते हैं, मैं आपको ये दो शेड्यूल दिखा रही हूँ, हम क्लिक कर लेंगे अब इसके बाद कंटिन्यू पे। जो मैंने सिलेक्ट करा सिर्फ वही मेरे सामने आ गए ऑप्शन ऐड करने के लिए, तो मुझे एक एक करके एक्शन लेना है। इस पर क्लिक किया, ऐड डिटेल्स की ऑप्शन आ गई। अब आपको सिलेक्ट करना है क्या आपको एंटर करना है, मुझे section triple one A add करना है। क्लिक करते ही नीचे मेरे पास ऑप्शन आ गई एंटर करने की। अब इसको आपने बहुत ध्यान से समझना है। यहाँ पे मुझे दिखाना है ट्रिपल वन ए में अपना शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन। क्या क्या दिखाना है, फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन, यानी ये होता है आपका सेल प्राइस, जितने पर आपने बेचा, टोटल डालना है आपको, जितने भी शेयर्स आपने सेल करे जो शॉर्ट टर्म में है उनका टोटल सेल प्राइस, जो डिडक्शंस मिलती है, कोई भी चीज़ अगर हमने सेल करी है, परचेज भी तो करी होगी, तो मुझे पहले उसका परचेज प्राइस चाहिए। यहाँ पे आएगा, इसको कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन बोल देते हैं Income Tax की लैंग्वेज में। देन कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट, ये आपके केस में नहीं आएगा, आप इसको छोड़ देना। और expenditure wholly and exclusively in connection with the transfer, ये भी आपकी स्टेटमेंट के अंदर सारे एक्सपेंडिचर दिए होते हैं। बस फिर ये अपने आप आपका शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन निकाल देता है। मैंने जो शीट दिखाई थी एक्सेल्स की, उससे मैं फिगर्स लेके यहाँ पे आपको दिखा रही हूँ। यहाँ इस केस में शॉर्ट टर्म ट्रेड है, बाय वैल्यू है five lakh six thousand seven rupees और सेल वैल्यू है five lakh eight thousand two hundred forty seven और प्रॉफिट एंड लॉस भी यहाँ पे बताया है। तो मैं ये दोनों फिगर ही यहाँ पे एंटर कर लेती हूँ, मैं राउंड ऑफ में ले लेती हूँ फाइव लाख एट थाउजेंड और फाइव लाख सिक्स थाउजेंड, क्योंकि मैं अभी आपको एक एग्जाम्पल के साथ बता रही हूँ। यहाँ पे आप फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन में इस केस में जो आ रहा है फाइव लाख एट थाउजेंड जो सेल प्राइस है, then cost of acquisition five lakh six thousand है, ठीक है। Then cost of improvement कोई नहीं है। Then इनके कुछ खर्चे भी थे जो स्टेटमेंट में दिए थे, मान लो फाइव हंड्रेड रुपीज़ के हैं। Then नीचे आपका बैलेंस अपने आप आ जाएगा, जो भी यहाँ पे निकलेगा ये निकलेगा फिफ्टीन हंड्रेड का इनका शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन। तो बिल्कुल ईजी है, ठीक है, बस आपकी स्टेटमेंट वगैरह आपने एक्यूरेटली निकाली हो, ये ध्यान रखना। तो यही फिगर्स अभी मैंने एंटर कर दी है और अब आपको देखिए दिख रहा है यहाँ पे short term capital gain on equity shares या इक्विटी ओरिएंटेड म्यूचुअल फंड। तो दोनों को डालने की ऑप्शन यही है कि म्यूचुअल फंड सेल करें हैं या शेयर्स, शॉर्ट टर्म है तो यहाँ डालना है और इसे ऐड पे क्लिक कर देना है। ऐड पे क्लिक करते ही अगली ऑप्शन आ गई यहाँ पे, तो फिफ्टीन हंड्रेड का शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन दिख गया। अब लॉन्ग टर्म भी है तो आपको इस पे क्लिक करना है, यहाँ पे ऐड डिटेल पे क्लिक करना है। यहाँ पे ये बोल रहा है कि सबसे पहले ये शेड्यूल भरो, यहीं से आपको शेड्यूल मिल जाएगा भरने के लिए। अगर आपकी ट्रांजैक्शंस बहुत ज़्यादा हैं तो यहाँ पे ऑप्शन आती है अपलोड कर लो सी एस वी फाइल, ठीक है। आप यहाँ से इसका टेम्पलेट भी डाउनलोड कर सकते हैं, सी एस वी का टेम्पलेट डाउनलोड करें, उसमें डिटेल एंटर कर लें और फिर उसे अपलोड कर दें तो सारा डेटा आपका यहाँ पे अपलोड हो जाएगा। अगर कुछ ही डिटेल्स हैं तो ऐड डिटेल कर लें। यहाँ पे सबसे पहले आपसे पूछा जाता है सिलेक्ट करें शेयर या यूनिट कब एक्वायर करे थे, थर्टी फर्स्ट जनवरी से पहले करे थे टू थाउजेंड एटीन से या फिर थर्टी फर्स्ट जनवरी टू थाउजेंड एटीन के बाद। तो ज़्यादा ही करते तो I S I N code डालना होता, नेम ऑफ द शेयर या यूनिट डालना होता, number of shares, sale price, cost of acquisition, fair market value चाहिए होती है थर्टी फर्स्ट जनवरी टू थाउजेंड एटीन को वो डालनी होती, एक्सपेंडिचर जो है और फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन। और अगर आपका आफ्टर है तो इसे सिलेक्ट करते, फिर I S I N code नहीं चाहिए होता आपको, यहाँ पे कंसोलिडेटेड अपने शेयर्स की रिपोर्टिंग करनी होती है। बस यहाँ पे आपको क्या डालना होता है, cost of acquisition, full value of consideration. तो मैंने आपको बता दिया ये फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन क्या होता है, ये है आपका सेल प्राइस, ये आपको आपकी डीमेट की स्टेटमेंट से मिलेगा। कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है आपका परचेज प्राइस, उसको यहाँ पे एंटर कर दो, और जो एक्सपेंडिचर्स हुए मान लो आपके हैं यहाँ पे टेन लाख के और ये है सेल प्राइस आपका एट लाख का, सॉरी सेल प्राइस है टेन लाख, परचेज प्राइस है एट लाख, एक्सपेंडिचर है टेन थाउजेंड, तो बैलेंस आपका लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हो जाएगा। और अगर मान लो यहाँ पे आपकी परचेज वैल्यू होती बारह लाख, तो आपका दो लाख के करीब का लॉन्ग टर्म कैपिटल लॉस होता, जिसे आप एडजस्ट भी कर सकते। लॉन्ग टर्म कैपिटल लॉस को आप लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन से एडजस्ट कर सकते हो या फिर उसे फिर कैरी फॉरवर्ड भी कर सकते हो अगले आठ सालों के लिए। तो ये शेड्यूल आपको ज़रूर भरना है, अपनी डिटेल्स एंटर कर लेनी है। तो यहाँ जो मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था वही मैंने यहाँ पे एंटर कर लिया, उसको ऐड कर देती हूँ। ऐड करते ही यहाँ पे मुझे डिटेल्स आ गई हैं, मैं चेक भी कर सकती हूँ इनको आगे, पूरी डिटेल्स यहाँ पे मुझे दिख रही है, ठीक है। आप इसको चेक भी कर सकते हैं थॉरली। तो यहाँ पे लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन मेरा यहाँ पे शो कर दिया इसने। अगर आपको और शेयर्स या यूनिट ऐड करने हैं तो ऐड अनदर की ऑप्शन आती है, आप इसको कंफर्म कर दें।
कंफर्म पे क्लिक करते ही आप अब आ गए हैं बाहर। आपका कैपिटल गेन फिल हो चुका है, 112 कैपिटल ए फिल हो चुका है। अगर आपने virtual digital asset crypto currency sale करी है तो आपको इसको क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करेंगे तो ये आपको मैसेज आ रहा है, इसको ओके कर दें, ऐड डिटेल पे क्लिक कर दें। यहाँ भी डेट ऑफ एक्विजिशन के हिसाब से, डेट ऑफ ट्रांसफ़र के हिसाब से हेड कौन सा है, head under which income to be taxable, capital gain automatic he selected है, क्योंकि वीडीए में आप लॉस को ना तो कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो ना ही सेट ऑफ कर सकते हो। Crypto currency के केस में सीधे सीधे आपके प्रॉफिट्स पे Tax लगता है, लॉस का बेनिफिट आपको नहीं दिया जाता, इसीलिए सिर्फ कैपिटल गेन की यहाँ पे ऑप्शन है। तो डेट सिलेक्ट करनी है, कब लिया था, कब सेल करा था, ये हमारी है बाय करने की डेट, बाय करने की डेट, ये हमारी है सेल करने की डेट, ये यहाँ पे आएगा परचेज प्राइस, ठीक है, सेल प्राइस, और यहाँ पे फिर उनकी इनकम ये अपने आप निकल आएगी। मान लो आपका कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन है 2 लाख और आपका कंसिडरेशन, Crypto के केस में तो कंसिडरेशन काफ़ी ज़्यादा होता है, 10 लाख, और आपका प्रॉफिट है 8 लाख का, यहाँ पे उस पर Tax लग जाएगा 30% का। और मान लो अगर लॉस होता है, एक Crypto currency आपने खरीदी थी 1 लाख की और बेची सिर्फ 50,000 की, तो यहाँ पे आपका लॉस है 50,000 का, और दूसरी करेंसी आपने वही वाली है कि आपका प्रॉफिट आ रहा है यहाँ पे 8 लाख का, तो ये 50,000 आप एक दूसरे से सेट ऑफ नहीं कर सकते, यहाँ पे लॉस का बेनिफिट नहीं दिया जाता। अपनी वीडीए की डिटेल्स आप इस तरह से ऐड कर सकते हैं। आपको वीडीए की रिपोर्ट्स डाउनलोड करनी है, काफ़ी सारी उसमें ट्रांजैक्शंस होती हैं, तो कुछ सॉफ्टवेयर्स मिल जाते हैं आपको जो आपको ऑप्शन देते हैं उनको कंसोलिडेटेड उनकी समरी बनाने की, तो आप यूज़ कर सकते हैं। कैपिटल गेन के शेड्यूल में आपको एक चीज़ और एंटर करनी है। अपने कैपिटल गेन को डालने के बाद ना देखिए यहाँ पे आपके पास ऑप्शन आ रही है इन्फॉर्मेशन अबाउट अक्रूअल या रिसिप्ट ऑफ कैपिटल गेन, तो आपको ये ना क्वार्टर वाइज यहाँ पे डालना होता है, अप टू 15 जून, 16 से 15 सितंबर, 16 से 15 और 15 दिसंबर से 15 मार्च और 16 मार्च से 31 मार्च। इस पीरियड के हिसाब से आपको यहाँ पे अपनी फिगर को बाइफर्केट करना होता है। अदरवाइज ये ऑटोमेटिक पहले ही पीरियड में लेता है, बट आपको बाइफर्केशन यहाँ पे देनी होती है, तो इस पर आपने एक्शन ले लेना है इस फील्ड में, ठीक है। यहाँ पे एडिट करने का बटन है, तो अगर आपके पास ये सारी डिटेल्स अवेलेबल हैं तो आप इसको ज़रूर ऐड कर लेना। तो हमने यहाँ पे मेजरली शेड्यूल्स डिस्कस कर लिए। अदर इनकम डालनी है तो अदर इनकम डाल, अदर इनकम पे यहाँ आप अपनी gross total income normal rate से जो एप्लीकेबल है वो ऐड कर सकते हैं। ऐड डिटेल पे क्लिक करके यहाँ पे ड्रॉप डाउन लिस्ट आ गई। डिविडेंड है, इंटरेस्ट है, rental income from plant and machinery, gift etcetera, ठीक है। और क्या आप यहाँ पे रिपोर्ट कर सकते हैं, income chargeable at special rate, जैसे आपने लॉटरी, गैम्बलिंग या किसी कोई और प्राइज मनी जीती है तो वो आपकी स्पेशल Tax रेट की इनकम होती है, उसको आपको फिर यहाँ पे रिपोर्ट करना होता है। यहाँ पे आपके पास ऑप्शन आती है ऐड डिटेल करने की, आप डाल सकते हो। फैमिली पेंशन वगैरह दिखानी है तो वो ऐड कर सकते हो आप, ठीक है। तो आपकी यहाँ पे net income from other source दिखती है, income from source winning horse race वगैरह की अगर डाली है तो ये इनकम भी आप अदर सोर्सेज में यहाँ ITR-2 में रिपोर्ट कर सकते हैं। जो भी आपकी इनकम है आप रिपोर्ट कर देना। Then आ गया हमारा शेड्यूल सी वाई एल ए, ये होता है income after set off current year losses. तो इस पे अपने आप एक्शन होता है, पर एक बार इसको चेक कर लेना। इस शेड्यूल को ओपन करोगे तो यहाँ पे आपकी इनकम दिखाई होती है करंट ईयर की, कौन सा लॉस सेट ऑफ करा आपने, नेट लॉस सेट ऑफ होने के बाद क्या है, और करंट ईयर की income remaining after set off. तो ये सारी चीज़ें आपको दी होती है। जैसे इस केस में लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन मेरा दिखा दिया वन लाख नाइन्टी थाउजेंड का, ये स्पेशल रेट का आ, आ, जो इनकम है मेरी, टेन परसेंट इस पर Tax लगेगा, ठीक है। और अगर ट्वेंटी परसेंट होता अदर देन शेयर वाला तो वो यहाँ दिखता, प्रॉपर्टी वगैरह का भी आप यहाँ पे दिखा सकते हो। तो यहाँ पे सारी मेरी इनकम्स रिपोर्ट हो गई हैं, ठीक है। यहाँ पे खुद ही loss remaining after set off या टोटल सेट ऑफ वगैरह दिखा रहे हैं। यहाँ मेरे केस में लॉस था ही नहीं तो दिख ही नहीं रहा। Do you want to edit the details auto populated in table above, तो अब आप टेबल ये जो है एडिट भी कर सकते हो इस पर क्लिक करके। अगर आपको लग रहा है कि कोई गलती है तो यहाँ क्लिक करके आप इसे एडिट भी कर सकते हो। बैक टू शेड्यूल्स चलते हैं। ये था कैरी फॉरवर्ड का, अब है ब्रॉड फॉरवर्ड। कोई आपने पिछले सालों के लॉस ब्रॉड फॉरवर्ड करने हैं, यहाँ पे आपको खुद एक्शन लेना होता है। कोई पुराने लॉस हैं आपके, पहले कोई लॉन्ग टर्म कैपिटल लॉस था या शॉर्ट टर्म कैपिटल लॉस था, आपका आगे आगे कैरी फॉरवर्ड हो रहा है, अभी आपने उसको सेट ऑफ। यहाँ पे लिखा है कि if you have brought forward losses please fill schedule C F L first. तो ये एक्शन आपको ज़रूर लेना है अगर आपने पुराने लॉसेस को आगे के सालों में ब्रॉड फॉरवर्ड करा है। ये रहा वो शेड्यूल सी एफ एल, इसको क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखिए आपके सामने ईयर्स आ गए। जिस भी ईयर के लिए ब्रॉड फॉरवर्ड आपका लॉस है हेडवाइज हाउस प्रॉपर्टी का, short term capital loss, long term capital loss या loss from owning and maintaining race horses, वो आपका पहले कभी भी अभी तक सेट ऑफ नहीं हो पाया, तो आप ब्रॉड फॉरवर्ड करते रहें, पर मेक श्योर यहाँ पे उसे ज़रूर दिखाएं, अदरवाइज वो आपका यहाँ पे नहीं डाला आपने तो आगे फिर आप उसका बेनिफिट नहीं ले पाएंगे। यहाँ पे आप डाल लेना अपने लॉसेस, बहुत ही केयरफुली भरनी होती है आपको आईटीआर ना, कोई भी गलती तो बस आपको दिक्कत ही दिक्कत। तो इसीलिए एक्सपर्ट ओपिनियन आप ले सकते हैं। स्क्रीन पे आपको पेड सर्विसेज के लिए वेबसाइट दिख रही है। देन आपके शेड्यूल सिक्स, यहाँ पे आपको डिडक्शन मिलेगी। मैंने नया रिजीम सेलेक्ट करा था तो नए रिजीम में तो आपको सिर्फ एक ही डिडक्शन मिलती है, एट्टी सी सी डी टू की, ठीक है। सिर्फ वही डालने के ऑप्शन आएंगे। तो आपकी और डिडक्शंस भी हैं, ओल्ड रिजीम में जाना चाहते हैं तो वो आप ले सकते हो, या फिर ये चेक करना है आपके लिए ओल्ड रिजीम अच्छा है या न्यू रिजीम अच्छा है, तो मेरे आप हमारे यूट्यूब चैनल पे आए, यहाँ पे एक अभी मैंने वीडियो डाली थी income tax calculation old versus new regime, एक ही मिनट में जाने, इससे आपको पता चल जाएगा। और डिडक्शंस को अगर डिटेल में जाना है ना तो मैंने कुछ दिन पहले लाइव करा था, ये है एटी सी से एटी यू सारी डिडक्शन मैंने बताई है, तो उसकी ये सारी वीडियोस मैं डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में दे रही हूँ, आप इनको देख लेना। आप इसमें शेड्यूल में अपनी डिडक्शंस डाल लेना। कोई एग्जाम्प्ट इनकम है तो यहाँ पे आपको ज़रूर दिखानी है, जैसे कोई इंश्योरेंस पॉलिसी आपकी मैच्योर हुई, एग्रीकल्चर इनकम है आपकी जो एग्जाम्प्ट है, और इसी तरह की और इनकम है कोई आपको रिटायरमेंट के टाइम पे बेनिफिट्स मिले हैं, तो आपने एग्जाम्प्ट इनकम में ज़रूर दिखाना। ये अपने आप आते हैं खुद ही, आप इनको चेक कर सकते हैं, एक बार ओपन करके सब पे एक्शन ले, ले सकते हैं। देन आपकी यहाँ पे आ गई कंप्यूटेशन, इसको आपने खोल के अच्छे से थॉरली चेक करना है कि house property, salary, capital gain, other sources और जो भी आपने चीज़ें दिखाई हैं वो क्या सही रिपोर्ट हो रही है या नहीं। Balance after set off of current year losses, brought forward losses, सारे अच्छे से आपने चेक करने हैं। आप उसी शेड्यूल पे भी जा सकते हो, वहाँ पे क्लिक करोगे तो। मुझे वापस से उसी शेड्यूल पे ले आया, गलती से क्लिक हो गया। तो यहाँ पे मैंने ओपन किया था हमारा पार्ट बी कंप्यूटेशन। इसको आपने थॉरली चेक करना है, अपनी कंप्यूटेशन को आपने थॉरली चेक करना है क्या क्या इनकम आपके लिए यहाँ पे आ रही है और फिर कंफर्म कर देना है। Then आपका अगला शेड्यूल है टैक्सेस पेड का। तो आपने अगर खुद Tax पे करें या फिर आपका किसी ने TDS या TCS कलेक्ट या डिडक्ट करा है तो वो आपको यहाँ पे दिखेंगे। सैलरी का यहाँ, अदर देन सैलरी का यहाँ पे, tax deducted at source on income यहाँ, Tax कलेक्टेड। और अगर आपने खुद कोई Tax पे करा है तो मेक श्योर यहाँ पे ज़रूर एंटर करें एडवांस Tax और सेल्फ असेसमेंट Tax की शीट में। BSR code, challan number, date and amount ज़रूर एंटर करना, भूलना नहीं है। TDS डिडक्टेड एट सोर्स, इस वाले टैब पे आपको एक बार क्लिक करना है, ऐड डिटेल पे क्लिक करना है, यहाँ पे सेल्फ सिलेक्ट करना है, आपको यहाँ पे कोरस्पॉन्डिंग रिसिप्ट ऑफ ऑफर्ड, ये इस पे एक्शन लेना होता है कि जो आपका TDS कटा है उसकी इनकम आपने कौन से हेड के अंदर दिखाई है। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाती है ऐड करने की, अगर ऐड है तो तब भी ये वाला एक्शन लेना पड़ता है सेल्फ के केस में, ठीक है। ये जब डिटेल्स में डालूंगी तो आगे की जो है फील्ड एक्टिव होंगे, तो आप ये भी केयरफुली कर लेना। और बस आपका last tab computation of total income, इस पे आपको क्लिक करना है। इस शीट के अंदर दिख रहा है आपका कितना Tax बनता है या कोई रिफंड बनता है या आपकी लाइबिलिटी ज़ीरो हो गई है, तो आपने इसको थॉरली चेक करना है। सारी चीज़ें, स्पेशल रेट की इनकम का Tax, सभी चीज़ें यहीं पे आएंगी। आपका TDS and TCS का क्रेडिट, ठीक है, कोई रिफंड बनता है यहाँ पे तीन चार बार आपने उसे चेक कर लेना है। यहाँ पे एक क्वेश्चन है, कई बार इसकी वजह से एरर आ जाता है, इस पे नो सिलेक्ट होना चाहिए। Do you at any time during the previous year hold as beneficial owner या बेनिफिशियरी और otherwise any asset located outside India या have signing authority in outside India, have income from any sources outside India, तो यहाँ पे नो ज़रूर होना चाहिए, ठीक है, ये चीज़ आपने चेक कर लेनी। और बस जब सारी टेबल्स पे आप एक्शन ले लोगे, आपने करना है क्लिक प्रोसीड टू वेरिफिकेशन। जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे तो आपको अपना नाम, आपके फादर का नाम, पैन, सेल्फ की कैपेसिटी में रिटर्न भरो, ये सभी चीज़ें दिखाई देंगी। और फिर आप आगे प्रोसीड करोगे तो आपको आपकी आईटीआर पूरी एक्सेल में दिखाई देगी। थॉरली आपको बार बार इसको चेक करना है, जहाँ भी रिफंड बनता है आपका वो दिख रहा है उसको दो तीन बार चेक करो। आपकी कोई Tax लाइबिलिटी बन रही है तो फिर उस Tax लाइबिलिटी को पहले आपने पे करना है, फिर उसको दिखाना है TDS एंड TCS वाली शीट में सेल्फ असेसमेंट Tax के अंदर। और मेक श्योर आपका अगर कोई रिफंड नहीं है तो ज़ीरो हो जाना चाहिए Tax लाइबिलिटी में। कुछ पर्सन्स Tax लाइबिलिटी के साथ ही आईटीआर भर देते हैं, बाद में डिमांड आ जाती है। रिफंड बनता है तो दो तीन बार चेक करें कि आपके हिसाब से जितना रिफंड बनता है उतना ही दिख रहा है या नहीं। जब तक आपका ट्वेंटी सिक्स एस और ए I S ना कंप्लीट हो जाए तब तक आपको आगे अपनी आईटीआर नहीं भरनी है, वेट कर लेना है उनके अपडेट होने का। प्रॉपर्टी की सेल के केस में भी आपको इसी जैसे मैंने आपको शेयर के केस में दिखाए हैं, बस आपको एक बार तरीका पता चल जाए तो आपके लिए आईटीआर भरना मुश्किल नहीं है। और अगर आपसे खुद फाइल नहीं हो रही तो आप एक्सपर्ट ओपिनियन ले सकते हैं, स्क्रीन पे आपको डिटेल दिख रही है। नहीं तो आप हमारा कोर्स भी बाय कर सकते हैं जो आपको अवेलेबल है C A Guru ji classes dot com पर। अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगे तो वीडियो के नीचे भी सब्सक्राइब का बटन है या CA Guru Ji चैनल पे आ जाए, यहाँ पे सब्सक्राइब का बटन है, इसे क्लिक करना बिल्कुल फ्री है। अब आ जाइए हमारी website C A Guru ji classes dot com पे। यहाँ कोर्सेज सेक्शन में कोर्सेज और कॉम्बोज अवेलेबल है। एडवांस लर्निंग के लिए हमारे कोर्स चेक करें, trademark, income tax ITR and TDS, GST, automation of balance sheet, TDS and TCS, accounting with Tally Prime, company registration और रिकॉन्सिलेशन। और ये जो कोर्स है ना, दो आपको डुप्लीकेसी मिलेगी, एक लाइफ टाइम वैलिडिटी वाले कोर्स है, ये थंबनेल है जिनका, और जो येलो कलर में लिखे हैं ये लिमिटेड वैलिडिटी के साथ है। हमारे जिस भी कोर्स में आप इंटरेस्टेड हैं, जैसे इसमें इंटरेस्टेड हैं तो इस पर क्लिक करें, पूरा कोर्स करिकुलम रीड करें। हम आपको यही सजेस्ट करते हैं कि पहले रीड करें कि क्या-क्या कवरेज है, 10-15 मिनट आराम से वेबसाइट पे लगाएं। यस, ये कोर्स मेरे लिए है तो ऐड टू कार्ट करके आप इसे बाय कर सकते हैं। और यहाँ एफ ए क्यू सेक्शन में जाएंगे तो सारी डिटेल दी है कि कैसे आपको हमारे कोर्सेज को बाय करना है, यहाँ पे वीडियोस लगी हुई हैं और कैसे उसमें एनरोल करके फिर उसको देखना है। तो आप भी अगर एडवांस लर्निंग में इंटरेस्टेड हैं, C A Guru ji classes dot com पे एक बार ज़रूर विजिट करें और बहुत सारे पर्सन इसका बेनिफिट लेके अच्छी खासी अर्निंग कर रहे हैं, इसीलिए आप इस वेबसाइट को एक बार ज़रूर विजिट करें। Thank you.